नमस्कार, जय श्री राम। भाई देखिए, बाजार में मुझे दो दशकों से ज्यादा का समय हो चुका है और इन दो दशकों में मैंने सरकारी कंपनियों में जिस प्रकार की तेजी अभी चल रही है, ऐसी तेजी अपने पूरे करियर में नहीं देखी। यानी देखिए, रेल से जुड़ी सरकारी कंपनियां जिन्हें लोग बदहाल समझते थे, जिनसे कोई उम्मीद किसी को नहीं थी, जो सीजनल प्लेयर्स माने जाते थे, यानी केवल रेल बजट पर हल्का फुल्का उफान इनमें आता था और उसके बाद पूरे साल लगातार गिरते रहते थे, वो सरकारी कंपनियां अब चार गुना, पांच गुना, छह गुना तक एक साल में हो चुकी हैं। इस तरह की जबरदस्त तेजी सरकारी कंपनियों में चल रही है। एनबीसीसी के चार्ट को देखिए, आप चार्ट देखते ही रह जाएंगे। आईएफसीआई का चार्ट देखिए, इरकॉन का देखिए, राइट्स का देखिए, पीएनबी का देखिए, चाहे किसी भी सरकारी कंपनी का चार्ट आप देखें, आप मंत्रमुग्ध हो जाएंगे और इनकी तेजी को देख करके आप अचंभित हो जाएंगे। अब देखिए, कुछ महीनों पहले यानी अगस्त में पिछले साल प्रधानमंत्री जी ने संसद में कहा था कि सरकारी कंपनियों पर ध्यान दें और जो लोग सरकारी कंपनियों को कम आंक रहे हैं बड़ी गलती कर रहे हैं, और बिल्कुल यही होता हुआ नजर आया। जब सरकारी कंपनियों में बड़ी तेजी की शुरुआत हुई, लोगों को रैली पर यकीन कम था। जैसे जैसे प्रॉफिट आने लगे, लोगों ने प्रॉफिट्स बुक करना शुरू किया। जो लोग बरसों से इन सरकारी कंपनियों को होल्ड किए बैठे थे, उनमें बड़े पेशेवर निवेशक भी शामिल हैं। जैसे जैसे उनके दाम आए, उन्होंने अपनी पोजीशन से एग्जिट किया। कुछ लोगों ने हल्का फुल्का मुनाफा लिया, लेकिन बड़ी तेजी का फायदा केवल उन्हें हुआ है जिन्हें चार्ट देखना आता है, जिन्होंने चार्ट के आधार पर सही फैसले किए, जिन्होंने इन सरकारी कंपनियों में इस बड़े स्ट्रक्चरल चेंज को समय से समझा। आपको याद होगा कि लगातार इस चैनल पर कई सारे वीडियोस में लेकर के आया जिनमें मैंने सरकारी कंपनियों में हो रहे इस बदलाव की चर्चा की। कितनी ही दफा चार्ट ऑफ द वीक में भी अलग-अलग सरकारी कंपनियों के इंडाइसेस को चार्ट ऑफ द वीक का खिताब मिला और उसके बाद इन इंडाइसेस में जबरदस्त तेजी देखने को मिली है। तो याद रखिए कि चार्ट के आधार पर अगर आपने फैसले किए तो इस तेजी का आपको फायदा हुआ है। तो अब आइए समझते हैं कि इन सरकारी कंपनियों के लिए आगे की राह क्या है, लेकिन उससे पहले ये जान लेना जरूरी है कि क्या यहां पर यूफोरिया हो रहा है, क्या यहां पर इरेशनल तेजी बनते हुए नजर आ रही है, क्या एक बुलबुले की तरह सरकारी कंपनियों का वापस से एक बड़ा फॉल आने वाला है। तो देखिए, इस बात को समझिए कि निफ्टी का पीई फिलहाल 20 से 22 के बीच में है।
यानी जो इंडेक्स है जिसमें तमाम बड़ी कंपनियां शामिल हैं, उस इंडेक्स का पीई 22 के आसपास है, जबकि सरकारी कंपनियों का इंडेक्स जो कि हमेशा से ही बहुत नीचे रहा है, वो इतनी बड़ी तेजी देख लेने के बाद भी 10 के आसपास है। इसका मतलब यह है कि अभी भी सरकारी कंपनियों का वैल्यूएशन उस तरह का नहीं है जिस तरह का बड़ी निजी कंपनियों का वैल्यूएशन होता है। अभी बड़ा गैप बाकी है। सरकारी कंपनियों को आमतौर पर बाजार बहुत ही कम वैल्यूएशन दिया करता है। उसकी वजह यह है कि इनसे किसी तरह की ग्रोथ की, बदलाव की, बड़े डिसरप्शन की उम्मीद कभी भी बाजार को नहीं रही है। लेकिन अब इन कंपनियों का किरदार बदल रहा है, इनका भविष्य बदल रहा है, इनके काम करने का रंग ढंग बदल रहा है और ये स्ट्रक्चरल शिफ्ट बाजार समय से पहले पहचान रहा है और इसी वजह से इन कंपनियों में ये बड़ी तब्दीली आते हुए दिख रही है। तो पहली बात तो ये समझिए कि ये जो तेजी है ये लिक्विडिटी ड्रिवन नहीं है, इस तेजी के पीछे ठोस वजह है, यानी एक बड़ा बदलाव वर्क कल्चर में, परफॉर्मेंस में और सरकार के ओवरऑल फोकस में आता हुआ दिख रहा है और उसी के फलस्वरूप हमने सरकारी कंपनियों में ये बड़ी तेजी आते हुए देखी है। यानी देखिए, सरकारी कंपनियां बड़ी से बड़ी और सबसे आधुनिक निजी कंपनियों से बाजार में लोहा लेते हुए दिखाई पड़ती हैं। इनफैक्ट कई जगह ऐसी हैं जहां हमारी अपनी पीएसयूज बहुत ही शानदार काम कर रही हैं। अब डिफेंस प्रोडक्शन से जुड़ी कंपनियों को ही ले लीजिए, एचएएल, बीडीएल जैसी सरकारी कंपनियों ने कई सारी विदेशी कंपनियों को भी पीछे छोड़ दिया है और बिल्कुल यही काम हो रहा है रेल से जुड़ी उन कंपनियों में जिनसे लोगों की कोई अपेक्षाएं नहीं थी। तो पहले चीज ये समझिए कि ये कोई बुलबुला नहीं है, बल्कि इसके पीछे ठोस फंडामेंटल कारण है जिसकी वजह से सरकारी कंपनियों की ये दिशा दशा बदलती दिख रही है। और अब आते हैं, समझते हैं कि आगे क्या होना चाहिए और इसके लिए दो इंडाइसेस के चार्ट पर आइए विशेष फोकस करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे निफ्टी पीएससी इंडेक्स की। जी हां, सरकारी कंपनियों का सबसे इंपॉर्टेंट इंडेक्स निफ्टी पीएससी इंडेक्स की चर्चा करना जरूरी है। यह इंडेक्स कुछ समय पहले ढाई हजार के आसपास चलता था और आज ये इंडेक्स 9200 के आसपास चल रहा है, यानी एक बहुत जबरदस्त तेजी इस इंडेक्स में आती हुई दिखाई पड़ी है और इस इंडेक्स के जो घटक हैं उन्होंने तो रिकॉर्ड कायम किए हैं। तो आइए इस इंडेक्स का चार्ट देखते हैं और साथ ही चार्ट देखते हैं निफ्टी पीएसयू बैंक इंडेक्स का भी। देखिए, निफ्टी पीएसयू बैंक इंडेक्स का चार्ट को लगातार इस चैनल में मैं आपके सामने लाता रहा।
जब ये इंडेक्स बहुत नीचे के लेवल्स पर ट्रेड कर रहा था, तब से इस इंडेक्स की ओर आपका ध्यान लगातार मैं आकृष्ट करता रहा था। सरकारी बैंकों में जो तेजी आई है, मुझे नहीं लगता उसका आपको कोई भी पास्ट प्रेसिडेंट देखने को मिलेगा। तो इन दोनों इंडाइसेस के चार्ट को गौर से देखना, समझना जरूरी है और तभी हम ये तय कर पाएंगे कि सरकारी कंपनियों का भविष्य आने वाले समय में क्या हो।
तो लीजिए पेश है आपके सामने निफ्टी PSUINDEX का चार्ट। यह है सरकारी कंपनियों का इंडेक्स और देखिए कोविड के बाद लगभग 2300 तक ये इंडेक्स लुढ़क चुका था और अब ये 9200 के आसपास चल रहा है। चार्ट पर आया था बड़ा ब्रेकआउट जब ये रेड लाइन पार हुई थी। ये घटना अप्रैल में घटी, उस समय ये इंडेक्स 4500 के आसपास चलता था। 4500 के बाद इस इंडेक्स ने पीछे मुड़कर के नहीं देखा और देखते ही देखते साल भर से भी कम समय में ये इंडेक्स दोगुना हो गया, डबल हो गया, जो कि मामूली बात नहीं है। किस प्रकार की तेजी इस इंडेक्स में देखने को मिल रही है ये आपको चार्ट से साफ दिखाई पड़ती है। और याद रखिए कि ये किसी एक शेयर का नहीं बल्कि इंडेक्स का चार्ट है। इसमें कई सारी सरकारी कंपनियां शामिल हैं, यानी कुछ ऐसी सरकारी कंपनियां हैं जिनका चार्ट इस चार्ट से भी ज्यादा बेहतर होगा, जिनकी रफ्तार इस चार्ट की रफ्तार से भी ज्यादा फराटा साबित हुई होगी। तो 4500 का निफ्टी PSUINDEX 9000 को पार कर गया। अब आइए सरकारी बैंकों के इंडेक्स के चार्ट को भी एक नजर देख लेते हैं। यह है निफ्टी पीएसयू बैंक इंडेक्स, यानी कि सरकारी कंपनियों का, सरकारी बैंकों का इंडेक्स। सरकारी बैंक जिन्हें हमेशा से खस्ताहाल बदहाल माना जाता था, ये उन बैंकिंग कंपनियों का इंडेक्स है। आपने देखा कोविड के बाद ये 1100 तक नीचे आया और अब 6700 के आसपास चल रहा है। इस इंडेक्स में मल्टीपल ब्रेकआउट्स हुए। पहला ब्रेकआउट 3300 के आसपास हुआ था और उसके बाद हाल में फिर एक ब्रेकआउट हुआ जो कि अक्टूबर में ही आता हुआ दिखाई पड़ा, जब इस इंडेक्स ने 5000 के आंकड़े को पार किया था। लगातार इस इंडेक्स की चर्चा चार्ट ऑफ द वीक में हम लोग करते आए हैं। 5000 पार होने के बाद लगभग 15-20% की तेजी इस इंडेक्स में देखते ही देखते कुछ ही सप्ताहों में आती हुई नजर आई। तो यह है।